हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट मैं लेकर आया हूं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा और तभी आपको पता चल पाएगा इस अपडेट के बारे में। तो ये अपडेट जो रहने वाली है कि आपका रिजल्ट कब आ, आएगा, ठीक है, ये कब आ सकता है। तो चलिए देख लेते हैं जल्दी से ये अपडेट। तो दोस्तों ये रही आज की जो इम्पोर्टेंट, मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है। पाँचवें सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं निकाल पाया एचपीयू, अब छात्रों को नहीं मिल रही है डिग्री, पीजी में एडमिशन भी लटकी। तो देख लेते हैं कब तक इन्होंने कहा है। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की लापरवाही पाँचवें सेमेस्टर के छात्रों का एक साल खराब करने जा रही है। वर्ष 2019 में विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से पाँचवें सेमेस्टर के री इवैल्यूएशन और कंपार्टमेंट की परीक्षाएं जो है ली गई थी। एचपीयू अभी तक इसका रिजल्ट निकालने में नाकाम रहा है। पीजी कोर्स में एडमिशन के लिए होने वाले किसी भी साक्षात्कार में अंडर ग्रेजुएट कोर्स की डिटेल मार्कशीट होना जरूरी है, जबकि अभी तक पाँचवें सेमेस्टर के रिजल्ट न आने के कारण छात्रों को मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। अगर 30 मई तक पाँचवें सेमेस्टर का परिणाम ना निकला तो सिर्फ एचपीयू को अपना पीजी डिग्री कोर्स के प्रवेश का शेड्यूल जो है बदलना पड़ेगा, बल्कि प्रदेश के बाहर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई कर चुके स्टूडेंट्स को जो है पीजी कोर्स में प्रवेश लेने में मुश्किलें पेश आ सकती हैं। एसएफआई का कहना है कि पीजी कोर्सेज के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, लेकिन अभी तक यूजी के पाँचवें सेमेस्टर के परीक्षा परिणाम नहीं आया है, जिससे पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए आवेदन करने वाले छात्र चिंतित हैं। एसएफआई विश्वविद्यालय इकाई ने परीक्षा नियंत्रण को ज्ञापन सौंपा और मांग की कि जल्द से जल्द पाँचवें सेमेस्टर का परीक्षा परिणाम घोषित किया जाए। तो अभी तक आपको बताना चाहूँगा कि पाँचवें सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है, फर्स्ट थर्ड का भी नहीं आया है। तो अभी देखते हैं इन्होंने क्या कहा है। रूसा के हजारों छात्रों को पाँचवें सेमेस्टर के परिणाम घोषित होने का इंतजार। पाँचवें सेमेस्टर का परिणाम आने पर ही अंडर ग्रेजुएट डिग्री का ओवरऑल रिजल्ट और ग्रेड घोषित होगा। रूसा में पहले होने वाली सालाना परीक्षाओं की तरह बिना परिणाम घोषित किए गोपनीय परिणाम यानी सीक्रेट रिजल्ट घोषित करने की व्यवस्था भी अभी नहीं है। ऐसे में रिजल्ट निकलने में देरी होने पर स्टूडेंट्स की बाहर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं हो पाएगी। परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर जीएस नेगी का कहना है कि कोशिश की जा रही है कि 30 मई से पहले परिणाम घोषित कर लेंगे। परिणाम को निकालने का काम किया जा रहा है। तो दोस्तों आप कमेंट कर रहे थे कि रिज़ल्ट कब तक आ सकता है, तो आपका रिज़ल्ट 30 मई तक आ सकता है। यहाँ पर आज कहा गया है कि 30 मई से पहले रिज़ल्ट घोषित कर लेंगे। तो अभी देखते हैं कब तक जो है इनका रिज़ल्ट आता है, ठीक है। और यहाँ पर देखते हैं एचपी में पीजी एडमिशन शुरू, तो ये भी मैं आपको दोस्तों बता चुका हूँ इसके बारे में भी। और आपका 30 मई तक रिज़ल्ट आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं, मुसीबत में स्टूडेंट्स 30 मई तक परिणाम ना निकला तो एचपीयू को बदलना होगा पीजी डिग्री कोर्स का शेड्यूल। तो दोस्तों ये थी इम्पोर्टेंट अपडेट। और एक आप और कमेंट कर रहे थे कि हमारे एग्ज़ाम कब होंगे, तो उसके बारे में अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है, ठीक है। आपके एग्ज़ाम के बारे में कोई भी अपडेट अभी तक नहीं है। और यही थी दोस्तों आज की इम्पोर्टेंट अपडेट। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.